नमस्कार दोस्तों चलो आज हमें एक नए तरीके से Photoshop की CC वर्जन में अपने 8up, 10up, Passport, Identity, Identity इत्यादी बनाना सिखेंगे हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक डाउनलोड लिंग दिया है वो डाउनलोड करते ही आपको ये फाइल मिल जाएगी जादू Photo Projects इसे हम इंस्टाल करेंगे पासवर्ड वही है 7020085560 ओके तो हमें इंस्टाल करते ही डीड्राइव में ये दो फोल्डर मिल जाएगे जादू Photo Projects और फुटेज, फुटेज के अंदर ये पासपोर्ड वाला फुटेज मिल जाएगा ये फोटो प्रोजेक्ट उप्योग में लाने के लिए हमें Photoshop में एक Shortcut की बनानी है अगर आपके पास Photoshop का CC वर्जन होगा तो ये प्रोजेक्ट आप उप्योग में ला सकते है Shortcut बनाने के लिए हम Edit पे जाएगे, Keyboard Shortcuts पे क्लिक करते ही Layer section में यहां नीचे जाकर Smart Object, Smart Object में Update All Modified Content इस पे हम Shortcut बनाएंगे, Ctrl Shift M और Accept कर देंगे OK पे क्लिक करेंगे, ये अपना Shortcut की बन गया है हम अब कोई भी Image Open करेंगे Open, मैंने Desktop पे एक Image Open कर देता हूँ इसे मुझे Crop करना है, Crop Tool से यहां Width, Height, Resolution सेलेट कर देता हूँ 3 Inns, 4 Inns और 3 से को Resolution इससे हम एक Image Crop करेंगे एक Image हमने Crop कर दी और इसे हम Footage Folder में Replace कर देंगे File, Save As, D Drive, Footage, Passport यह Image पे हम Replace कर देंगे Save, Replace It अब बहुत ही आसान है हमें जादू Project Open करना है हम Open पे क्लिक करेंगे D Drive में जाएंगे जादू Photo Project पे क्लिक करेंगे और एटब का File, Project एटब का Project हम Open कर देते है यहां हमें अपनी बनाई Shotcut की Press करना है हमने Shotcut की बनाई थी Ctrl Shift M देखो, एक ही Key में हमारा Project तयार हो गया उसी तरह हम Tain Up का भी Project बना सकते है हम Tain Up का Project उपन कर देते है और वही की Ctrl Shift M प्रेस कर देते है यह भी हमारा आसानी से Project बन गया है देखो दोस्तों, यहां पूरी Image यह Smart Object है इसलिए इसका Quality Loss नहीं होगा और आसानी से हम 8-Up Tain Up बना सकते हैं धन्यवाद